लगातार बढ़ते कोविड केसेस के बीच इस शहर में लौटा लॉकडाउन। महाराष्ट्र के अमरावती में कंप्लीट लॉकडाउन वापस लौट आया है। कोविड केसेस में लगातार इजाफा देखने के बाद 21 फरवरी को राज्य की संरक्षक मंत्री यशोमती ठाकुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लॉकडाउन की घोषणा की। फिलहाल एक हफ्ते के लिए लॉकडाउन लगाया गया है। ये लॉकडाउन बिल्कुल वैसा ही होगा जैसा 2020 में मार्च से लेकर जून जुलाई तक लगाया गया था। सिर्फ एसेंशियल सर्विसेज ही चालू रहेंगी। इससे पहले यवतमाल में भी 10 दिन का लॉकडाउन लगाया गया था। वहीं 21 तारीख को ही शाम को मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने राज्य में सभी तरह के धार्मिक, राजनीतिक जमावड़े पर भी रोक लगा दी है। कहा कि अगले एक हफ्ते तक राज्य के हालातों पर नजर रखने के बाद ही आगे की योजना बनाई जाएगी। राज्य में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। 20 फरवरी को 6000 से ज्यादा केसेस सामने आए। राज्य में एक्टिव केसेस की संख्या फिलहाल अड़तालीस हजार से ज्यादा है। हालांकि मुंबई में लॉकडाउन की कोई योजना सामने नहीं आई है। दरअसल राज्य में मुंबई के अलावा दूर दराज के जिलों में तेजी से कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं, जैसे अमरावती, यवतमाल, अकोला। कई मामलों में पूरा का पूरा परिवार कोरोना पॉजिटिव पाया गया है और चिंता इस बात की भी है कि शायद कोरोना वायरस के जिन दो खतरनाक वेरिएंट्स के भारत में पहुंचने की बात आई थी, उनका संक्रमण महाराष्ट्र में भी फैल रहा है। ये भी डर है कि कहीं ये कोरोना की सेकेंड वेव तो नहीं। हाल ही में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, डिप्टी सीएम अजीत पवार और स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने सभी जिलों के कलेक्टर्स और म्यूनिसिपल कमिश्नर्स के साथ रिव्यू बैठक की थी, जिसमें अमरावती, यवतमाल और अकोला जिलों को कंटेनमेंट जोन डिक्लेयर करने और बचाव के उपाय करने के आदेश दिए गए थे। प्रशासन को आदेश दिए गए कि पब्लिक में कोई भी बिना मास्क न घूमे, पब्लिक प्लेस को सैनिटाइज किया जाए, कोरोना जांच की संख्या बढ़ाई जाए, प्रभावित जिलों में कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग बढ़ाई जाए। महाराष्ट्र के स्वास्थ्य विभाग ने आदेश दिया कि एक आदमी के कोरोना पॉजिटिव आने पर उसके संपर्क में आए 20 से 30 लोगों की कोरोना जांच होनी चाहिए।
UTTAR PRADESH और देश दुनिया की खबरों के लिए आप हमारा YouTube चैनल Bharat Samachar जरूर सब्सक्राइब कीजिए। रेगुलर नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाइए, जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके।